नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल स्वी रियल टिप्स में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि फेस्बुक प्रोफाइल का टोटल वार्टाइम कैसे चेक कर सकते हैं अगर आप अपनी फेस्बुक प्रोफाइल पर ही वीडियो या फी रियल वीडियो अप्लोड करते हैं और आप अपनी फेस्बुक प्रोफाइल का टोटल वार्टाइम चेक करना चाहते हैं कि अभी तक हमारी Facebook प्रोफाइल पर कितना वार्टाइम कंप्लेट हो चुका है। तो दोस्तो अपना Facebook प्रोफाइल का वार्टाइम चेक करने के लिए आप अपनी Facebook एप में ही कर सकते हैं। और आज कि इस वीडियो में यही सिखाऊंगा कि कैसे आप अपनी Facebook एप के जरी ही अपना Facebook प्रोफाइल का टोटल वार्टाइम चेक कर सकते हैं। तो आज दोस्तो फटा फटा से इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी Facebook एप को उपन कर लेता हूं और यहाँ पर जो आपको अकाउंट सो हो रहा है दोस्तो यह हमारी Facebook प्रोफाइल है। यहाँ पर हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो फट मिस हो रहा है यह हमारा Facebook प्रोफाइल है और जश्ट इसके निचे जो आपको सो हो रहा है यह हमारा एक Facebook पेज है। तो यहाँ पर मैंने अपनी Facebook profile का open कर लेता हूँ और उसके बाद हम जैसे अपनी Facebook profile का open करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको अपनी Facebook profile को professional dashboard में जलू convert कर लेना है तो यहाँ पर आपको Facebook professional mode में convert नहीं किया है वो मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपनी Facebook profile को professional mode में convert कर सकते हैं जैसे ही आप अपनी Facebook profile में आएंगे उसके बाद आपको यहाँ पर एक 3D option मिलेगा इस पर click करना है उसके बाद दोस्तों थोड़ा निचे आएंगे तो यहाँ पर turn on professional mode का एक option मिल जाएगा इस पर click करके आप अपनी Facebook profile को professional mode में convert कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने already अपनी Facebook profile को professional mode में convert किया हुआ है तो अब हम आगे चलते हैं कि वीडियो में कि कैसे profile का wire type चेक करना है दोस्तों जैसे ही आप अपनी Facebook profile को professional mode में convert कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको view tool, dashboard या फिर manage का कुछ option यहाँ पर देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर आपको इस पर click कर देना है जैसे कि मैंने यहाँ पर view tool के जैसे click किया तो यहाँ पर आपको कुछ Facebook के कुछ tool यहाँ पर show होंगे और यहाँ पर आपको एक new tool show होगा in stream add का, in stream add के just bugle पर यहाँ पर आपको एक arrow भी show हो जाएगा इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आपके Facebook profile का पूरा data show हो जाएगा कि अभी तक आपकी Facebook profile पर total कितना follower complete होगा है कितना watch time complete होगा है और पांच active video है या नहीं तो यहाँ पर आपका जो first में show हो रहा है कि हमारे Facebook profile पर पांच के follower complete होनी चाहिए तो हमारे फिलार complete होए है यहाँ पर आपको show हो रहा है 4000 के something हमारे follower यहाँ पर complete हो चुके है जास्टिस के बाद में जो second number पर option मिल जाता है engagement का यहाँ पर हमें हमारा Facebook का जो criteria है 6000 मिनिट का वो complete करना होता है तो यहाँ पर हमारे इस profile पर सिर्फ 289 मिनिट ही complete हुआ है ऐसे ही आप भी आसानी से अपनी Facebook profile का चेक कर सकते हैं और सबसे end में जो आपको option मिल रहा है यहाँ पर आपको जो Facebook profile पर जो भी आपने वीडियो या फिर Reels वीडियो जो भी आप upload करते हैं उन में से कुछ पांच वीडियो अक्टिव होनी चाहिए यहाँ पर ऐसे आप आसानी से अपनी Facebook profile का बाट टाइम चेक कर सकते हैं अब बात आती है अगर आप Facebook profile के जगा पेज पर वीडियो या फिर Reels वीडियो अप्लोड करते हैं तो दोस्तों तरीका सेम ही है आपको अपने Facebook profile पर आ जाना है उसके बाद अपनी page की profile पर आ जाना है और उसके बाद यहाँ पर जो भी manage dashboard या फिर view tool का option मिले उस पर क्लिक क करना है उसके बाद आपको in stream add के इस arrow पे क्लिक कर देना है उसके बाद आपका Facebook पेज का भी वार्ट टाइंड फॉलोवर पास वीडियो एक टीप जो भी है criteria वो यहाँ पर पूरा सोख हो जाएगा इसके लिए आपको कोई भी website या फिर कोई भी ऐसी app को यूज करने की जू को मोनेटाइज हो जाएगा और आप भी अच्छे खासे पैसे आर्म कर सकते हैं सो आई होप दिये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी और फिर भी अगर मन में कोई भी सुजाओ हो कोई भी विचार हो तो कोमेंट करके पूछ सकते हैं चनल पे नए तो चनल को सस्क कर सकते हैं तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टोपिक के साथ तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद